नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। स्वागत है आपका SPN9news के इस खास प्रोग्राम में। और प्रोग्राम की शुरुआत करेंगे vinesh phogat से, वही महिला खिलाड़ी जो लगातार जंतर मंतर पर प्रोटेस्ट करती रही। चार हफ्ते बीतने को है, लेकिन इसके बाद भी कोई सुनवाई नहीं होती है। वो कौन सी समिति गठित की गई थी जिसका वायदा अनुराग ठाकुर ने किया था, लेकिन देखा जाए लगातार जो ब्रजभूषण शरण सिंह है वो रैलियां कर रहे हैं, जनसंपर्क कर रहे हैं, लोगों से मुलाकात कर रहे हैं। तो क्या ये कहा जाए कि BJP पार्टी से कोई भी नेता जो है दुराचार करेगा तो उसको कोई सजा नहीं होगी, उस, उसका इस्तीफा नहीं लिया जाएगा? क्योंकि इस देश में कहा जाता है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ये नारा BJP ने दिया है। लेकिन इसी मुद्दे को लेकर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं अबरार, उनसे सवाल लेंगे कि क्या vinesh phogat को जो है न्याय मिलेगा। लगातार देखा जा रहा है कि BJP पार्टी के नेता जो हैं अनुराग ठाकुर, उन्होंने वायदा किया था, चार हफ्ते बीतने को है, लेकिन अभी तक ना इस्तीफा लिया गया और ना ही कुछ बड़ी कार्रवाई हुई है।
देखिए, जिस तरीके से अभी इस पूरे मुद्दे को लेकर के जो है कहीं ना कहीं तमाम नज़रें जिस तरीके से टिकी हुई थी, देखिए एक जो चीज़ है ना कि जो तमाम चीज़ें आप कह सकते हैं कि इस वक्त देश में नारियों को लेकर के जो हो रही है, ख़ास तौर से एक जो है बड़ा गंभीर विषय है। और इस पर मैं कहना चाहूँगा, यत्र नारी वस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, जो आ, ये इस देश में ख़ास तौर से लागू होता है कि जहाँ महिलाओं की पूजा होती है वहाँ देवता निवास करते हैं। लेकिन जो हमारी आ, जो संस्कृति आप कह सकते हैं वो लगातार बदलती चली जा रही है। और भारतीय जनता पार्टी पर सबसे बड़ा प्रश्न ये खड़ा होता है कि जिस तरीके से तमाम वादे चुनावी मैदानों में किए जाते हैं, चुनावी मंचों से किए जाते हैं, दरअसल वो वादे खोखले होते हैं। और अब देखिए कि जब मामला इतना ज़्यादा गंभीर हो गया था तो जो खेल मंत्री अनुराग ठाकुर है इस पूरे मुद्दे को कहीं ना कहीं शांत करवाने के लिए तमाम तरीके की बयानबाजी करते हैं, लेकिन इस पूरे मुद्दे पर कार्रवाई अब तक क्या हुई है वो जो है सरकार अभी तक बता नहीं पा रही।
लेकिन अबरार, आपने देखा कि हमारा जो देश है, जैसा कि आपने जिक्र किया कि यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, यानी कि जहां नारियों की पूजा होती है वहां देवता निवास करते हैं, आपने बहुत खूब बोला है। लेकिन वहीं देखा जाए तो हमारे भारत को भी भारत माता कहा जाता है। वहीं देखा जाए तो राम के आगे सीता होती है, सीता राम बोला जाता है, कृष्ण के आगे राधा होती है, राधे कृष्ण बोला जाता है। यानी कि संस्कार और संस्कृति के लिए भारत देश जाना जाता है। लेकिन आज ऐसी क्या तस्वीर है कि BJP पार्टी इस संस्कार और संस्कृति को धूमिल कर रही है। अगर ब्रजभूषण शरण सिंह जैसे नेता का इस्तीफा ले लिया जाता तो कहीं ना कहीं छवि का निर्माण ही होता देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का। तो क्या लगता है इसका चुनावी असर पड़ेगा?
देखिए बिल्कुल आ, कह सकते हैं आपके जिस तरीके से कई मुद्दों को लेकर के ख़ास तौर से देखा जाए तो बीते दो तीन सालों से जो है भारतीय जनता पार्टी कहीं ना कहीं इस तरीके के मुद्दों में जो है अपने नेताओं को बचाने का प्रयास करती है और लगातार जो वादे किसानों के मुद्दों पर भी जो किए गए थे उन वादों पर BJP अब तक खड़ी नहीं हो पाई। तो इसका नुकसान जाहिर सी बात है कि BJP को राजनीतिक तरीके से उठाना पड़ सकता है, सीटों के लिहाज से जो है भुगतना पड़ सकता है। और ख़ास तौर से अगर देश की वो बेटियां जो देश के नाम को गौरवान्वित महसूस करवाती है तो जाहिर सी बात है कि ये कहीं ना कहीं राजनीतिक रूप से बड़ा नुकसान पहुंचा है।
बहुत बढ़िया। देखिए, अगर यहाँ पर देखा जाए तो हम लोग कहते हैं कि उठो जवान देश के वसुंधरा पुकारती, देश है पुकारता पुकारती माँ भारती। यानी कि हर जगह देखा जाए तो एक मातृ प्रेम लगा ही रहता है। धरती माता के पीछे माँ शब्द जुड़ा है, गाय के पीछे माँ शब्द जुड़ा है, गंगा के पीछे माँ शब्द जुड़ा है। कहते भी हैं कि कैसे पूरी होती मैंने मन्नत देख ली, मैंने माँ को देखा, जन्नत देख ली। यानी कि इस तरीके की बातें हमारे देश में लगातार होती रहती हैं, जिसका गौरव गाथा विश्व स्तर, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी गाया जाता है। लेकिन आज अगर देखा जाए तो ब्रजभूषण शरण सिंह जैसे नेता को गिरफ्तार भी नहीं किया जाता है और साथ में इस्तीफे की मांग नहीं की जाती है। देश के प्रधानमंत्री जब ट्वीट करते हैं, जब vinesh phogat जो है देश के लिए मेडल लेकर आती है, लेकिन वही vinesh phogat के आंसुओं का हिसाब करने के लिए देश के प्रधानमंत्री आगे नहीं आते हैं। यहाँ पर राहुल हमारे साथ मौजूद हैं। राहुल से तमाम सवालों को लेने की कोशिश करेंगे और जानेंगे कि आखिर चार हफ्ते बीतने को है, जो एक बड़ा वायदा अनुराग ठाकुर ने किया था, आखिर वो वायदा धूमिल होता हुआ क्यों नजर आ रहा है। राहुल सर, पहला सवाल यही रहेगा कि अनुराग ठाकुर ने कहा था कि चार हफ्ते में सुनवाई हो जाएगी, जो कुछ मिलेगा उस पर कार्रवाई की जाएगी, लेकिन चार हफ्ते लगातार बीतते चले जा रहे हैं, कुछ बड़ा फैसला देखने को नहीं मिला।
देखिए, अगर बात करें जिस तरीके से अनुराग ठाकुर हो या फिर मोदी सरकार हो, तमाम ऐसे बड़े भाजपा के नेता हैं आज मौजूद जो कहते कुछ हैं और करते कुछ हैं, क्योंकि वो वाली कहावत कही जाती है ना, हाथी के दांत खाने के कुछ और और दिखाने के कुछ और। तो मौजूदा समय में मुझे ऐसा लग रहा है कि ऐसे नेताओं पर ना तो भरोसा करना चाहिए और ना ये भरोसे करने के लायक है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो कहते हैं ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, आपके राज में अडानी जैसा बड़ा घोटाला हुआ, भाई आपने अडानी के साथ मिलकर खाया, देश की जनता जानती है। इसके अलावा आपने कोरोना के वक्त में मना कर दिया कि भाई ऑक्सीजन की कमी की वजह से लोगों की मौत नहीं होती, लेकिन उसकी
लेकिन राहुल सर, मैं आपके पास लौटूंगा, यहाँ पर एक सवाल प्रांशी से लेंगे, क्योंकि स्त्रियों का दर्द प्रांशी समझती हैं, क्योंकि महिला महिला का दर्द समझ सकती है। मैं आपसे ये जानने की प्रयास कर, कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ पर देखा गया था कि अनुराग ठाकुर ने वायदा किया था कि आने वाले वक्त में चार हफ्तों में एक समिति बनाई गई है, उससे जो भी जाँच निकल के आएगी जो है इस्तीफा ले लिया जाएगा। लेकिन अभी तक देखा जा रहा है कि ब्रजभूषण शरण सिंह सुरक्षित हैं, रैलियां कर रहे हैं, जनसंपर्क कर रहे हैं। क्या BJP पार्टी अपने नेताओं को बचाने का काम करती है?
देखिए, जाहिर सी बात है, मिशन 2024 को ध्यान में रखते हुए इस वक्त मास्टर प्लान्स बनाए जा रहे हैं। ना सिर्फ BJP बल्कि कांग्रेस पार्टी भी, हर एक पार्टी अपनी पार्टी को मजबूत बनाने की कोशिश में जुटी हुई है। हाल ही में जो खबर सामने आई है कि प्रियंका गांधी वाड्रा यूपी में एक बार फिर से एक्टिव होंगी और इस एक्टिवनेस के बीच जो कांग्रेस से नाराज हैं, जो नेता जो घर बैठे हुए हैं, उनको मनाया जाएगा जिससे कि पार्टी को मजबूत किया जाए। तो ब्रजभूषण शरण सिंह एक ऐसे नेता हैं पार्टी के यूपी की सियासत में जिन्हें बाहुबली कहा जाता है। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर उनकी छवि पर कोई ऐसा इफेक्ट नहीं पड़ना चाहिए, नेगेटिव इफेक्ट नहीं होना चाहिए, क्योंकि देखा जाए बीते साल से लेकर अब तक ऐसे कई क्राइम भी सामने आ चुके हैं जिसमें BJP के नेता भी फंसते हुए नजर आए हैं। तो मुझे लगता है उस चीज को ध्यान में रखते हुए कहीं ना कहीं BJP प्लानिंग प्लॉटिंग कर रही है और साथ ही साथ सभी पार्टियां भी यहाँ पर प्लान्स करती हुई नजर आ रही हैं। अब यहाँ पर ब्रजभूषण शरण सिंह को लेकर बात आ रही है, दूसरी ही तरफ समाजवादी पार्टी में स्वामी प्रसाद मौर्य को लेकर बातें उठ रही हैं। वह ये दावा कर रहे हैं कि जब सपा सत्ता में आ जाएगी तब यहाँ पर अहम फैसले लिए जाएंगे, तब बदलाव किए जाएंगे चौपाइयों में।
हम्म, हम्म।
तो अब देखा जाए यहाँ पर सभी एक तरीके से देखा जाए बहती गंगा में हाथ तो सभी धोते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन दूसरी ही तरफ लोकसभा चुनाव की जीत के लिए यहाँ पर ये अहम फैसले देखे जा रहे हैं। लेकिन आपने यहाँ पर एक बात बहुत ही सही कही कि जहाँ एक तरफ महिलाएं अपने दर्द को बयां कर रही हैं, लेकिन उस मामले को ठंडे बस्ते में डालकर बदले में यहाँ पर ब्रजभूषण शरण सिंह को एक आज़ाद पंछी की तरह यहाँ पर छोड़ दिया गया है। यहाँ पर ना ही उनके खिलाफ कोई सजा सुनाई गई है और देखा जाए तो चुनावों को ध्यान में रखते हुए नेताओं को आगे बढ़ाया जा रहा है। अगर आप यहाँ पर फैसला नहीं सुना सकते हैं, सजा नहीं सुना सकते हैं, लेकिन एक चीज़ तो कर सकते हैं, क्या यहाँ पर बाकी के जो काम वह नेता के तौर पर कर रहे हैं उस पर तो रोक लगा सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बड़ी बात।
तो जाहिर सी बात है यहाँ पर एक चीज पर जरूर रोक लगा देनी चाहिए। अगर ठंडे बस्ते में मामला डाला जा रहा है, अगर अनुराग ठाकुर ने यहाँ पर वादा किया था, वो वादे अगर पूरे नहीं हो रहे हैं तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक चीज तो कर ही दीजिए कि ट्विटर पर वह बार बार अपने दर्द को बयां कर रही हैं, उस दर्द को वह बयां करने से रुक जाएं। कहीं ना कहीं उन्हें एक तसल्ली तो मिल जाएगी कि कहीं ना कहीं यहाँ पर एक सजा तो उन्हें मिली है। तो डेफिनेटली ऋतिक यहाँ पर ये फैसले जरूर लिए जाने चाहिए।
देखिए बिल्कुल अपना राहुल सर के पास चलते हैं और ये पूछने की कोशिश करेंगे राहुल सर से कि जो प्रांसी मैम ने कहा है वो अच्छी बात है कि यहाँ पर कम से कम उनके जो बड़े काम वो कर रहे हैं उनको रोक लगानी चाहिए, यानी कि उनके कार्यकाल जो उनका है उस पर रोक लगनी चाहिए। राहुल सर, क्या लगता है कि vinesh phogat को न्याय मिलेगा या फिर न्याय व्यवस्था पर सवाल खड़े करना ठीक है?
देखिए, मेरे हिसाब से न्याय मिलना भी चाहिए और न्याय हर उस गरीब जनता को मिलना चाहिए, हर उस बेरोजगार को मिलना चाहिए, हर उस किसान को मिलना चाहिए जो सरकार से बड़ी उम्मीद लगाकर बैठा था। सबसे बड़ी बात है 2014 के बाद से अगर हम देखें, आ, किसान जो है वो प्रोटेस्ट करते करते थक गया, आ, बेरोजगार रोजगार के लिए मांग करते करते थक गया, किसान अपनी आवाज़ को नहीं उठा पाया, देश का जवान आवाज़ नहीं उठा पाया। तो मोदी सरकार में देखिए अगर हम बजट का भी जिक्र कर लेते तो बजट भी आपका केवल लॉलीपॉप वाला आता है। तो सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि सरकार जिस तरीके से खुद अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहते हैं लाल किले से खड़े होकर महिला सुरक्षा की बात या महिला सम्मान की बात, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि चाहे कुलदीप सिंह सेंगर हो या फिर अगर बात कर लें हम जो अभी ब्रिजभूषण शरण सिंह हो या तमाम और भी भाजपा के तमाम बड़े चेहरे हो, जिस तरीके से देखिए आशीष मिश्रा, अजय मिश्रा टैनी का बड़ा नाम सामने आता है, तो भाजपा अपने नेताओं को क्यों संरक्षण दे रही है? भाई कानून सबके लिए, संविधान में अधिकार सबको दिए गए, तो सरकार अगर अपने भी अधिकार, अपने भी विधायक का जो है सांसद उनके खिलाफ कदम उठाएगी तो ये एक अच्छी बात रहेगी।
कानून सभी के लिए है, लेकिन लगता है कि कानून BJP के लिए नहीं है, क्योंकि लगातार देखा गया है कि जब BJP पार्टी के तमाम नेता ऐसा काम करते हैं, चाहे यौन उत्पीड़न क्यों ना हो, उनको उन पर सवाल नहीं किए जाते हैं। देश के प्रधानमंत्री भी सामने नहीं आते हैं, मन की बात करते हैं, राष्ट्र के नाम संबोधन करते हैं, लेकिन बेटियों के नाम चर्चा करने कभी नहीं आते हैं। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा सिर्फ ये बताता है कि आप बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, लेकिन अगर इस ना, ये नारा इस तरीके से होता कि बेटी बचाएंगे बेटी पढ़ाएंगे तो शायद ये कृत्य नहीं होता। क्यों? क्योंकि सरकार खुद से कहती कि हमारा ये अधिकार है कि हम बेटी को बचाएंगे और बेटी को पढ़ाएंगे, लेकिन ये नारा किस तरीके से, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, यानी कि आप पर थोप दिया है, आपका काम है। लेकिन देखना ये होगा कि समय क्या करता है, ब्रजभूषण शरण सिंह का इस्तीफा होता है कि नहीं होता है, अनुराग ठाकुर की अगली प्रतिक्रिया क्या होगी, ये जरूर जो है समय बता देगा। लेकिन जाते जाते एक सवाल आपसे लेंगे कि क्या लगता है ब्रजभूषण शरण सिंह का इस्तीफा होगा या नहीं। आज के इस खास प्रोग्राम में बस इतना ही, देखते रहिए SPN9news।